Hi everyone, I am Richa Sharma and you are watching Parcham. आज के सेशन में हम April 2023 के Monthly Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं। स्पेशल एम्फेसिस तीन कैटेगरीज के अराउंड रहेगा। पहली है Index. Index ranking Reports जितनी भी हैं, नेशनल हो या International हो, जिन्हें हम सूचकांक भी बोलते हैं Index को ना, तो उसमें इंडिया की रैंक क्या रही, अगर कोई International Index है तो हमारी जो भी Reports रही उसमें अगर कोई इंपॉर्टेंट डेटा है, सब यहाँ डिस्कस हम करने वाले हैं। सेकेंड कैटेगरी में Sports डिस्कस करेंगे, डोमेस्टिक और International दोनों, और इसमें, अ, क्रिकेट की अलग कैटेगरी बनी हुई है, टेनिस की अलग, and so on and so forth. And then finally third category international news, यानी कि दूसरे देशों की ऐसी खबरें जो हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, International रिलेशंस के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, कोई इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुआ हो, किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ी हुई कोई खबर हो, तो ये सारा डिस्कशन भी आज हम करेंगे। कोई भी एग्जामिनेशन हो, तीनों कैटेगरीज वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट है। आप वन डे एग्जामिनेशन फेस कर रहे हो किसी भी सेंट्रल स्टेट लेवल का या सिविल्स फेस कर रहे हो, सब आपको पढ़ना होता है। ठीक है, नए बच्चों को मैं बता दूं, ये जो Monthly Current Affairs होते हैं ये हर महीने हम लेकर के आते हैं पाँच वीडियोस के अंदर। ये पार्ट्स नहीं होते, ये इंडिपेंडेंट वीडियोस होते हैं। अलग अलग कैटेगरी ऑफ न्यूज़ को इन पाँच पार्ट्स में कवर किया जाता है। आप अगर डिस्क्रिप्शन में जाएंगे इस video के तो पूरी प्लेलिस्ट का आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से प्रीवियस फोर वीडियोस देख सकते हो। आज वाला जो video है वो फिफ्थ video है। ओके, और इन पांचों ही पार्ट्स का या पांचों ही वीडियोस का एक सिंगल कंसोलिडेटेड पीडीएफ होता है जो कि parchamclasses dot in website पे अवेलेबल करवा दिया जाता है। इंग्लिश में अलग, हिंदी में अलग, आप वहां से जाकर के if you want you can buy it from there. Okay, लेकिन अगर स्टूडेंट्स के पास पीडीएफ बैंक होता है या फिर करंट अफेयर subscription होता है जो कि PARCHAM ऐप पे अवेलेबल है, तो उनको कहीं से बार-बार जाकर के डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, उनके सब्सक्रिप्शंस में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है। हम जो पढ़ते हैं वो पीपीटी वर्जन भी और ए फोर प्रिंटेबल पीडीएफ वर्जन भी। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। ऑलराइट, सो फर्स्ट कैटेगरी की तरफ मूव करें उससे पहले हमारा जो एज यूजुअल एक रिचुअल होता है, एक, अ, क्या बोले, एक स्टार्टिंग होती है Kickstart Question से। तो आज के video के पढ़ाई के मोड में आप आ जाएं, उससे जुड़े हुए दो सवाल आपको दिए जा रहे हैं। फर्स्ट कैटेगरी जो हम पढ़ेंगे वो होगी Index Ranking Reports की। तो उसी कैटेगरी से जुड़े हुए दो क्वेश्चन हैं। अगर आपको आंसर आता है, अगर आप डेली वीकली सीए फॉलो कर रहे होंगे PARCHAM से या कहीं से भी अगर आप पढ़ते हो, कोशिश कीजिए इनको आंसर करने की। Write down in the comment section. अगर आपका राइट आंसर होगा you will be getting a heart from Parcham side, और अगर नहीं आता नो नीड टू वरी, आज के सेशन में इन सबको पढ़ने ही वाले हैं। चलिए, so as per the latest India State of Forest Report ISFR 2021, the total forest cover in India is what percentage of geographical cover of India? यानी कि हिंदी में भी समझिए, नवीनतम भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में कुल वन आवरण, जितना भी फॉरेस्ट कवर है, भारत के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है, यानी कि जितना फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्ट कवर है, वो पूरे ज्योग्राफिकल एरिया का कितना परसेंटेज है इन इंडिया, वो परसेंटेज आपको बतानी है। अब ये हालांकि 2021 का रिपोर्ट है, लेकिन वापस से न्यूज़ में देखा गया और इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं।
What is India's rank in World Bank's Logistic Performance Index 2023? So विश्व बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? सो, अगर पता है लिखिए, नहीं पता तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को पहली कैटेगरी से, which is index, reports and rankings. Okay, तो शुरुआत करेंगे टाइगर सेंसस के साथ में। 2018 में लास्ट टाइगर सेंसस हुआ था और उसके बाद 2022 यानी 2022 में हुआ और उसका जो डेटा है, स्टैटिस्टिक्स हैं, वो 2023 के अंदर April के अंदर हमारे सामने लाए गए। सो चलिए अब हम इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। PM Modi releases tiger census figures, number grows to 3167 in 2022. 2022 में टाइगर्स की संख्या बढ़कर के कितनी हो गई? 3167। तो पीएम मोदी ने बाघों की जनगणना के आंकड़े जारी किए, 2022 में संख्या बढ़कर 3167 हो गई। पीएम इनॉग्रेट्स प्रोग्राम कौन सा, इसी के साथ साथ अब देखिए इसके ऊपर तो अभी हम बात करेंगे ही, इसी के साथ साथ हम, अ, जो मेजर बिग कैट्स अलायंस है ना उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो पहले देख लीजिए कि 50 इयर्स पूरे हो गए हैं प्रोजेक्ट टाइगर को, राइट। और इसी से रिलेटेड एक कमेमोरेशन प्रोग्राम था जो कि मैसूरू कर्नाटका के अंदर किया गया और उसी के अंदर इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस को भी लॉन्च किया है इंडिया ने नाइन्थ ऑफ April 2023 को। फोकस क्या रहेगा इस इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस का, पहले इस अलायंस के बारे में बात कर लेते हैं, फिर हमारे टाइगर सेंसस रिपोर्ट के ऊपर वापस आ जाएंगे। Let me try and change the colour, one minute. Okay, so 7 big major cats होती हैं जिनके अंदर tiger, lion, leopard, snow leopard, puma, jaguar और चीता मिलते हैं और, अ, इन्हीं को कंजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए international big cat alliance India का एक इनिशिएटिव है जो लॉन्च किया गया है और बाकी सारे देशों से भी अर्ज किया गया है कि आप इसका हिस्सा बनिए जहाँ जहाँ पे भी ये बिग कैट्स पाई जाती हैं। ठीक है, तो ये कब लॉन्च हुआ है? ये नाइन्थ ऑफ April को लॉन्च हुआ है। कहाँ से? मैसूरू कर्नाटका से, जब 50 इयर्स ऑफ प्रोजेक्ट टाइगर को भी सेलिब्रेट किया जा रहा था। अब आ जाइए वापस हमारे टाइगर सेंसस के ऊपर। तो इस बार कौन सी साइकिल रही टाइगर सेंसस की? पांचवी साइकिल, यानी फिफ्थ बार प्रॉपरली साइंटिफिक तरीके से टाइगर सेंसस कंडक्ट किया गया है और इसमें नंबर्स में इजाफा यानी इंक्रीमेंट देखा गया और अब नंबर आ गया है 3167। 2018 में जो टाइगर सेंसस हुआ था उसके अंदर 2967 टाइगर्स इंडिया में काउंट किए गए थे, यानी कितना इंक्रीज आया है? 200 नंबर्स का इंक्रीज, 200 का इंक्रीज रजिस्टर किया गया है पिछले 4 इयर्स के अंदर। परसेंटेज की बात करें तो 6.7% का इजाफा 2018 सेंसस से 2022 टाइगर सेंसस के अंदर देखा गया। ठीक है, यहां तक क्लियर है। चलिए अब इस सेंसस या इस रिपोर्ट से एक और चीज़ सामने आई कि पूरे वर्ल्ड में जितनी भी टाइगर पॉपुलेशन है उसकी 75% इंडिया में ही मौजूद है, राइट। और उसी के साथ साथ India largest tiger range country in the world बन जाता है। ना सिर्फ टाइगर्स, ये जो पूरी रिपोर्ट थी इसमें एलिफेंट का भी मेंशन, अ, देखा गया, स्टैटिस्टिक्स देखे गए, अपार्ट फ्रॉम सेंसस रिपोर्ट्स भी इशू हुई हैं। सो 30,000 एलिफेंट्स जो हैं वो इंडिया में रजिस्टर किए गए और उस जो कि लार्जेस्ट एशियाटिक एलिफेंट रेंज हो जाती है पूरी दुनिया के अंदर। तो हम एशियाटिक एलिफेंट में भी लार्जेस्ट रेंज लेकर के बैठे हैं इंडिया में और टाइगर्स के केसेस में भी। ना प्रोजेक्ट टाइगर, जैसा कि हमने कहा कि 50 इयर्स का कमेमोरेशन हुआ है, तो कब लॉन्च किया गया था इसको? फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1973 को लॉन्च किया गया था। कहाँ से? Jim Corbett national park Uttarakhand से। हमने बोला फिफ्थ साइकिल है टाइगर सेंसस की, तो पहला कब हुआ था टाइगर सेंसस? सबसे पहले 2006 के अंदर साइंटिफिकली प्रॉपरली, अ, किया गया था टाइगर सेंसस। फिर हर 4 साल में होता है tiger census is conducted every 4 years. So उसके बाद 2010 में, 14 में, 18 में और अब 2022 के अंदर किया गया, ठीक है। <coughs> तो साथ ही साथ समरी रिपोर्ट भी इशू की जाती है और उसी में काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं, इफेक्टिव मैनेजमेंट किस तरह से हो रहा है, नहीं हो रहा है, एटसेट्रा। तो अब जैसे हमने इफेक्टिव मैनेजमेंट की बात की, देखिए एक और आंकड़ा सामने आया है data, best maintained of all tiger reserves in the country. जितने भी टाइगर रिजर्व्स हैं इंडिया में उनमें से सबसे बेटर मेंटेन्ड कौन सा है? पेरियार टाइगर रिजर्व केरला के अंदर। केरला में पेरियार टाइगर रिजर्व बेस्ट मेंटेन्ड है और उसके बिल्कुल बाद में आ जाता है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है। देन एट प्रेजेंट कंट्री में 998 प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, इस रिपोर्ट ने ये भी बताया है, जिसमें एक सौ छह हंड्रेड एंड सिक्स नेशनल पार्क्स हैं, 567 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, 105 कॉन्जर्वेशन रिजर्व्स हैं। ठीक है, तो जितनी भी मेन मेन बातें हमने देख ली, अब हम प्रोजेक्ट टाइगर का एक समरी देख लेते हैं। तो प्रोजेक्ट टाइगर को क्यों शुरू किया गया था? टाइगर्स की एक वाइबल पॉपुलेशन बनी रहे उसके लिए इसको किया गया था और ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ministry of environment forest and climate change के अंडर में आती है। कौन है मिनिस्टर बताइए जल्दी से, if you know the union minister of this ministry, write down his name. Then implementation authority कौन है? एनटीसीए यानी national tiger conservation authority, headquartered New Delhi के अंदर है। और, अ, एनटीसीए जो है वो किस एक्ट के थ्रू बनाया गया है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत ये गवर्न्ड होता है। एनटीसीए को लीड कौन करता है? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को। तो इसके जो चेयरमैन होते हैं वो ministry of environment forest and climate change के जो यूनियन मिनिस्टर हैं, जिनका नाम मैंने आपसे पूछा है, यही इसके चेयरमैन होता है। एंड फर्दर इसमें वाइस चेयरमैन होते हैं, एमपीज और सेक्रेटरीज होते हैं।
I hope so much, uh, so far things are clear to you. चलिए अब हम आ जाते हैं अगले Index पे, which is passport Index 2023। Passport Index 2023 जो हम अब डिस्कस करेंगे, इसको आर्टन कैपिटल ने इशू या रिलीज किया है। सो पासपोर्ट Index 2023 में इंडिया का रैंक आया है one forty fourth, hundred and forty fourth. ये कलर ऑब्जर्व, कलर का थोड़ा चैलेंज आ रहा है, just give me a moment. I hope या there should be a better colour. So India का रैंक रहा हंड्रेड एंड फोर्टी फोर्थ और टॉप किया है आर्टन, अ, Index, आर्टन कैपिटल के पासपोर्ट Index में यूएई ने, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने। इंडिया की जो प्लेस है, इसका जो पासपोर्ट है वो 6 प्लेसेस गिर गया है नीचे। पिछली बार हमारी पोजीशन 138 थी। <coughs> ये जो रैंक है हमारा 144, ये कितने देशों में से आया है? 199 कंट्रीज में से हमारी प्लेसिंग आई है। और, अ, किन पैरामीटर्स के ऊपर जजिंग की गई है, तो वीज़ा फ्री विजिट कितने कंट्रीज में मिल जाएगा, वीज़ा ऑन अराइवल कहाँ कहाँ मिलता है, ई वीज़ा कहाँ कहाँ के लिए हम लोगों को मिल जाएगा, उन सब के बेसिस पे निकाली गई है ranking. और 59 कंट्रीज हैं इस Index के हिसाब से जहाँ पे हम वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं इंडियन पासपोर्ट को यूज़ करके। Got it? चलिए फिर हम आते हैं कि एशिया में हाईएस्ट रैंक कौन सी कंट्री के पासपोर्ट की रही, तो साउथ कोरिया की रही। ट्वेल्थ रैंक पे ये इंडिविजुअल ranking जैसे हमारी 144 है, इनकी ट्वेल्थ है। ओवरऑल टॉप किया है यूएई ने, एक्सक्यूज मी, उसके बाद स्वीडन एंड जर्मनी। नाउ ये हो गया आर्टन कैपिटल का पासपोर्ट Index. अब इसके अलावा दो और Index हैं जिनको ब्रीफ में यही मेंशन कर दिया गया, एक तरह से रिकैप है। वर्ल्ड हैप्पीनेस Index की अगर हम बात करें तो इंडिया 126th रैंक पे आया है, टॉप किया है फिनलैंड ने और अफगानिस्तान सबसे नीचे है। बात करें ग्लोबल टेररिज्म Index 2023 की तो इंडिया का रैंक 13 नंबर पे है। टॉप किसने किया है? अफगानिस्तान ने, यानी कि सबसे ज़्यादा टेररिज्म कहाँ देखा जा रहा है? अफगानिस्तान के अंदर। सबसे कम हैप्पीनेस देखी जा रही है अफगानिस्तान के अंदर, सबसे ज़्यादा फिनलैंड के अंदर। इंडिया का रैंक रहा 126 और ग्लोबल टेररिज्म के अंदर thirteenth. So this was a quick recap. चलिए नेक्स्ट हम आ जाते हैं एक और रिपोर्ट पे, <clears throat> national contribution to warming. Global warming जो हो रही है उसमें इंडिया का या अलग-अलग कंट्रीज का कितना कंट्रीब्यूशन जा रहा है, इस रिपोर्ट ने ये चीज़ सामने लेकर के आई है। तो research published in journal scientific data, जिसमें कि इंडिया को fifth among top 10 contributors to global warming बताया गया है। टॉप 10 देश जो कि ग्लोबल वार्मिंग में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उनमें हम फिफ्थ रैंक पे लाई कर रहे हैं और सबसे टॉप पे है यूनाइटेड स्टेट और उसका कंट्रीब्यूशन 17.3%, 17.3% यानी 0.28 डिग्री सेल्सियस का राइज अकेले यूनाइटेड स्टेट्स की वजह से दर्ज किया जा रहा है टेम्परेचर में। सेकंड नंबर पे आ जाता है चाइना, थर्ड नंबर पे आ जाता है रशिया। सो यूएस, चाइना, रशिया, ओके, और हमारा रैंक कहाँ है? हम आते हैं फिफ्थ रैंक पे।
<coughs> 2005 से हमारा रैंक बढ़ गया है। पहले हम टेंथ रैंक पे आते थे इन क्रिएटिंग और contributing to global warming, now we are on fifth rank. और हमारा जो कंट्रीब्यूशन है वो 0.08 डिग्री सेल्सियस का है ग्लोबल वार्मिंग में प्री इंडस्ट्रियल टाइम से अगर हम देखें 1850 से 2021 के दौरान अगर हम कंपेयर करेंगे। देन हम आ जाते हैं इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 और Kickstart Question. I think यहाँ से भी मैंने आप नहीं, यहाँ से नहीं पूछा, I think no. So India justice report 2022, Karnataka ने इस रिपोर्ट में स्टेट्स की कैटेगरी में टॉप किया है। क्या है ये रिपोर्ट, क्या बताती है, जल्दी से देखते हैं। So according to India justice report जो कि नई दिल्ली के अंदर रिलीज की गई, अगर हम स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में सब में मिलाकर के देखें कि कहाँ जस्टिस जल्दी प्रोवाइड कर दिया जाता है, एक्सेस टू जस्टिस <clears throat> कितना जल्दी जस्टिस मिल जाता है, यानी केसेस कितनी जल्दी सेटल डाउन कर दिए जा रहे हैं, है ना, तो एक्सेस कितना जल्दी मिल रहा है जस्टिस में, उसमें सबसे ऊपर कौन सा स्टेट या यूनियन टेरिटरी आ रहा है, कर्नाटका आ रहा है। ओके, कौन से पैरामीटर्स हैं जिनके बेसिस पे इस ranking को निकाला गया है, तो चार पैरामीटर्स रखे गए, फोर पिलर्स, जिससे कि जस्टिस डिलीवरी को आंका गया कि कैसे आप कहोगे जस्टिस जल्दी डिलीवर हो गया या लेट डिलीवर हुआ। तो सबसे पहले पुलिस का क्या रोल रहा, जुडिशरी का, प्रिजन्स का और लीगल एड कितनी मिली, इन चारों पैरामीटर्स पे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को स्कोर किया गया and Karnataka came out to be the top. फिर इस रिपोर्ट में शॉर्टेज ऑफ जजेस की बात की गई कि हाई COURT हो या फिर सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो, दोनों में शॉर्टेज ऑफ जजेस देखे गए हैं। अगर हम दिसंबर 2022 तक को जो ये रिपोर्ट आई है उसकी बात करें तो सिर्फ 778 जजेस टोटल देखे गए in terms of high court, जबकि टोटल स्ट्रेंथ सैंक्शन कितनी थी 1108, 1108 जजेस के मुकाबले 778 जजेस वर प्रेजेंट वर्किंग। देन सबॉर्डिनेट COURT की अगर हम बात करें तो 19,000 समथिंग जजेस काम कर रहे थे, वर्किंग थे, जो कि होने चाहिए थे 24,000 अप्रॉक्सीमेटली। एग्जैक्ट फिगर लिखा हुआ है लेकिन आप मोटे-मोटे आंकड़े रख, याद रखोगे तो भी काम चलेगा। ये जो Reports के आंकड़े होते हैं ना, ये डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रेमिंग में इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, जैसे सीधा-सीधा रैंक तो इंपॉर्टेंट होता है, पर ये जो बातें हैं ना ये आंसर राइटिंग में काम आती हैं ज़्यादा। ओके, सो यहाँ से one, you know MCQ question निकलने के चांसेस तो बहुत कम है। यहाँ से फिर आपको मिल जाएगा कर्नाटका ने टॉप किया, बट ये सब आंसर राइटिंग के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। <coughs> देन केस क्लियरेंस रेट कि केसेस को कितना जल्दी या कितने नंबर में क्लियर किया जाता है। सो हाई कोर्ट्स ज़्यादा केसेस क्लियर कर रहे हैं कंपेयर टू सबॉर्डिनेट कोर्ट्स। तो रेट जो है केस क्लियरेंस का वो हाई COURT ने अच्छा दिखाया है। उसमें भी अगर हम बात करें तो high court of Kerala and Odisha, इनके डिस्पोजल, केस डिस्पोजल रेट्स जो होते हैं केस को क्लियर कर देने के, वो सबसे हाईएस्ट हैं। केरला का है 156%, ओडिशा का है 131%। सबसे कम रेट देखा गया राजस्थान का और बॉम्बे का। राजस्थान का हाई COURT की बात हम कर रहे हैं, 65%, बॉम्बे का 72%, लोएस्ट केस क्लियरेंस रेट देखा गया। फिर ओवरऑल अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो देखो, एक तो हमने देख लिया कर्नाटका ने फर्स्ट रैंक लिया है in terms of delivery of justice, Tamil Nadu second रहा, तेलंगाना थर्ड रहा, सबसे बॉटम पे आया है उत्तर प्रदेश। तो दो नाम पर्टिकुलरली याद रखिएगा, टॉप पे जस्टिस डिलीवरी रिपोर्ट के हिसाब से कर्नाटका रहा, बॉटम पे उत्तर प्रदेश रहा, ठीक है। और सबसे फास्ट केस डिस्पोजल रेट्स जो देखे गए वो केरला के अंदर देखे गए हैं और सबसे धीरे राजस्थान के अंदर देखे गए हैं। स्मॉल स्टेट्स की अगर हम बात करें, किनकी? स्मॉल स्टेट्स की। अच्छा, अब यहाँ पे भी आप देख लीजिए, ये मीडियम और लार्ज स्केल्स की आ, हाँ ये रहे 18 large and medium size states. यहाँ पे जो बात की जा रही थी कर्नाटका, केरला, राजस्थान वगैरह जो भी कुछ नाम आ रहे थे, ये सब large and medium size states की बात की जा रही थी जहाँ पे वन करोड़ से ऊपर की पॉपुलेशन है। यहीं अगर हम स्मॉलर स्टेट्स की बात करें जहाँ वन करोड़ से कम पॉपुलेशन है तो सिक्किम ने टॉप किया है, ओके, और गोवा बिल्कुल बॉटम पोजीशन पे रहा है। अगर हम इंडिया जस्टिस रिपोर्ट की बात करें, जो कि ऑब्वियसली आपके दिमाग में आ रहा होगा कौन निकालता है ये रिपोर्ट, तो ये टाटा ट्रस्ट लॉन्च करती है और 2019 से ये लॉन्च करती आ रही है और ये थर्ड एडिशन है जो लॉन्च किया गया है। फिर हम आते हैं दिल्ली का Indira Gandhi International Airport ranked ninth busiest airports globally according to ACI report, यानी दिल्ली का आईजीआई हवाई अड्डे ने 2022 में विश्व स्तर पर नौवें सबसे व्यस्त हवाई अड्डे की ranking हासिल की है। और ये कौन है ACI? So ACI is Airports Council International, इनकी तरफ से Index सामने आया है। इंडिया का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली का है, नौवां सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट, कितने यात्री चढ़े उतरे और फ्लाइट में हैं उनके बेसिस पे इसको निकाला गया। अगर हम बात करें कि साउथ और साउथ ईस्ट एशिया से इस Index में आने वाला कोई अगर एयरपोर्ट है तो वो सिर्फ अकेला आईजीआई एयरपोर्ट रहा। इस एयरपोर्ट का जो बिजीनेस का रैंक था वो पहले कम था, अब और बिजी हो गया, अब नाइन्थ रैंक पे आ गया है। टॉप रहा you US based Atlanta airport, सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट की पोजीशन इसको दी गई है। <coughs> ये आप देख लीजिए। So Atlanta Hartsfield Jackson International Airport 93.6 million लोग आ, इसकी सर्विसेज लिए। फर्स्ट नंबर पे ये रहा, देन सेकेंड नंबर पे Dallas Fort Worth International Airport रहा। ये सब छोड़ करके अगर आप आओगे तो नाइन्थ नंबर पे ये रहा Indira Gandhi International Airport, 59.4 million people. Okay, then Mumbai is the only city on the list of world's best cities for public transport. Top 10 cities public transport के लिए जो वर्ल्ड में बेस्ट हैं उनमें से मुंबई को भी जगह मिली है। नॉट टॉप टेन नहीं है, 19 है, सॉरी 19। वर्ल्ड की 19 बेस्ट सिटीज़ जो कि अपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सबसे अच्छी हैं उनमें लास्ट रैंक पे आया, लेकिन फिर भी वर्ल्ड में नाइनटीन्थ बेस्ट कंट्री के तौर पे मुंबई को जगह मिली है। एंड uh, सार्वजनिक परिवहन के लिए दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शहरों की सूची में मुंबई एकमात्र भारतीय शहर बना।
और इंडिया का फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई, ये हमने पढ़ ही लिया है। ये रिपोर्ट किसने दी है? टाइम आउट ने। टाइम आउट की रिपोर्ट आई है top 19 best cities for public transport, 19 number पे मुंबई। क्यों आया? अपने सबर्बन रेलवे नेटवर्क के लिए, जो लोकल ट्रेन्स वाला पूरा नेटवर्क है। और बेस्ट सिटी की अगर हम बात करें, फर्स्ट रैंक पे कौन आया है, तो जर्मनी का बर्लिन, बर्लिन रहा। उसके बाद में प्राग चेक रिपब्लिक का और जापान का टोक्यो थर्ड नंबर पे आया। हमारा रैंक क्या रहा? नाइनटीन्थ रहा। India forest cover increased by 1540 square kilometer between ISFR 2019 and ISFR 2021 as per FSI report. So ISFR 2019 और 2021 के बीच भारत का वन आवरण फॉरेस्ट कवर जो है वो 1540 वर्ग किलोमीटर बढ़ा है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के हिसाब से। तो ये जो है अगेन न्यूज़ में ये बात देखी गई। तो अब इसके हिसाब से देख लेते हैं India state of forest report ISFR 2021 का आंकड़ा आया और उसमें बताया गया कि टोटल फॉरेस्ट कवर जो है इंडिया में वो कितना है, seven lakh thirteen thousand seven eighty nine square kilometre. याद रखिएगा, कई बार पूछा जा सकता है। और कितना प्रतिशत है, ये जो मैंने आपसे Kickstart Question में पूछा, 21.7% of entire geographical area of India, यानी भारत के कुल एरिया का 21.71% फॉरेस्ट कवर है। देन इस रिपोर्ट को किसने इशू किया है? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया ने इशू किया है देहरादून से, और ये बाइनली इशू होती है। देखो 19 के बाद 21 में हुई है, यानी 2 साल में एक बार इसको इशू किया जाता है। 1987 से इसको इशू किया जा रहा है। देन ये ministry of environment forest and culture, uh, climate change के अंडर में आती है और इसको 1981 में बनाया गया था। अब इसकी ना कुछ और फाइंडिंग है जो पहले भी आपने, अ, आई थिंक हमने लास्ट ईयर कवर की होंगी इसको, बट वापस से क्योंकि हम बात कर रहे हैं इस रिपोर्ट की तो दो तीन कैटेगरीज देख लेते हैं। स्टेट जिसके पास लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है इंडिया के अंदर, कौन सा स्टेट है भाई? मध्य प्रदेश है, ठीक है। State with largest percentage of geographical area under forest, यानी कि अगर स्टेट का एक सेट एरिया है, ये पूरा स्टेट है, तो इसका कितना प्रतिशत फॉरेस्ट से घिरा हुआ है, फॉरेस्ट कवर के अंडर में आता है, समझ गए। ये तो टोटल एरिया कौन से स्टेट के पास सबसे ज्यादा है फॉरेस्ट का, तो वो मध्य प्रदेश हो गया। लेकिन अपने उस स्टेट के अपने एरिया का सबसे ज्यादा परसेंटेज फॉरेस्ट कवर हो वो मिजोरम है, 84.53% फॉरेस्ट कवर है यहाँ पे, ठीक है। और maximum increase in forest cover पिछले, अ, रिपोर्ट के मुकाबले इस बार सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी कहाँ पे हुई है फॉरेस्ट कवर की, तो वो आंध्र प्रदेश के अंदर हुई है, 647 स्क्वायर किलोमीटर एरिया बढ़ गया है। गॉट इट? चलिए। <clears throat> फिर हम आते हैं स्टेट एफिशि-, एनर्जी एफिशिएंसी Index पे, S E E I state energy efficiency index 2021-22 release हुआ, 21-22 रिलीज। किसने रिलीज किया है? Bureau of energy efficiency B E E in collaboration with alliance for energy efficiency economy A triple E. अब कौन से स्टेट कितना एनर्जी एफिशिएंट रहा नहीं रहा, उसके लिए 50 इंडिकेटर्स, 50 पैमाने तय किए गए और उनको 7 सेक्टर्स में डिस्ट्रीब्यूट किया गया और उसके बेसिस पे सारी ranking निकाली गई, जैसे building industry, municipal services, transport, agriculture, discom, cross sector, etcetera etcetera. 36 states और यूनियन टेरिटरीज को असेस किया गया <coughs> ये देखने के लिए कि 2020-21 से लेकर के 21-22 में एनर्जी एफिशिएंसी में कितना प्रोग्रेस हुआ है। ठीक है, आप कितना एनर्जी एफिशिएंट बने हो, यानी एनर्जी को कितना सही तरह से आप इस्तेमाल कर रहे हो। <clears throat> तो 5 स्टेट हैं जिन्होंने फ्रंट रनर कैटेगरी में अपनी जगह बनाई है, यानी कि उन्होंने 60 से ज़्यादा पॉइंट्स हासिल किए हैं। वो फ्रंट रनर्स के ये स्टेट्स हैं जो सबसे ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंसी के तरफ भाग रहे हैं। कौन-कौन से स्टेट हैं? राजस्थान, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका एंड केरला। सो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, राजस्थान, तेलंगाना, ये फ्रंट रनर्स रहे। सबसे पहले नाम <clears throat> सबसे पहले और बाद का इसमें कुछ नहीं है, ये टॉप 5 आपको देखने हैं क्योंकि फ्रंट रनर्स हैं। Based on their efforts and achievement, दोनों ही चीज़ों को काउंट किया जा रहा है, इनपुट एंड आउटपुट। तो आप कितनी कोशिशें कर रहे हो और कितने आउटपुट निकल के आ रहे हैं। फ्रंट रनर, अचीवर, कंटेंडर और एस्पायरेंट, ये चार कैटेगरीज में स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को बांटा गया। फ्रंट रनर के अंदर 5 स्टेट्स देखे गए, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, राजस्थान और तेलंगाना। अचीवर कैटेगरी में 50 से 60 के बीच का जो स्कोर है वो वाले स्टेट्स रहे, so on and so forth. बाकी कैटेगरीज इंपॉर्टेंट नहीं है, so that is why we have not included. किसने रिलीज की है रिपोर्ट? कौन है भाई एनर्जी से related? Power minister R K Singh ने। बीईई की अगर हम बात करें, ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, तो इसको 2002 के अंदर, अ, लॉन्च किया गया था या एस्टैब्लिश किया गया था रादर, एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के तहत। ये कुछ स्टैटिक पॉइंट्स होते हैं। कई बार जो आप न्यूज़ पढ़ रहे होते हो किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ी हुई होती है तो उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, कभी आप अपॉइंटमेंट पढ़ो, Index पढ़ो, रिपोर्ट पढ़ो, तो किसने इशू किया, उस ऑर्गेनाइजेशन को कब बनाया गया, कहाँ हेडक्वार्टर है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो स्टैटिक न्यूज़ भी साथ के साथ हम थोड़ी-थोड़ी कवर करते चलते हैं। अगले, अ, एक Index बोलिए, लिस्ट बोलिए, उसकी तरफ चलते हैं। US, China, India, Germany, Russia makes top 5 countries with highest billionaire 2023 की फोर्ब्स ranking के हिसाब से। तो ये 5 देश हैं जिनमें कि हाईएस्ट बिलियनियर्स पाए जाते हैं, मौजूद हैं। सबसे टॉप पे यूएस, चाइना, इंडिया, जर्मनी और रशिया। सो फोर्ब्स की बिलियनियर लिस्ट इशू हुई जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स ने टॉप किया है, 735 बिलियनियर्स यूएस के अंदर काउंट या लिस्ट डाउन किए गए। फिर चाइना आता है और फिर आ जाता है इंडिया, थर्ड नंबर पे इंडिया है जिसमें 169 बिलियनियर्स का काउंट दर्ज किया गया एज पर दिस रिपोर्ट और Index. जर्मनी फोर्थ पे, रशिया फिफ्थ पोजीशन पे। तो इनके नंबर्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है आपको, इंडिया का आप ध्यान रख लीजिएगा, थर्ड रैंक रहा हमारा फोर्ब्स बिलियनियर्स लिस्ट में एंड 169 बिलियनियर्स दर्ज किए गए। <clears throat> फिर हम आ जाते हैं स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एनुअल एआई Index रिपोर्ट पे। किसने इशू किया है ये annual AI Index report? Stanford University ने किया है एंड इंडिया रैंक्ड फिफ्थ। इंडिया का रैंक क्या रहा? पहली बात तो फिफ्थ रहा। अगर आप यहाँ देख सकते हैं ये रहा इंडिया का रैंक, ये पहले तक का है, 2022 तक का है, और ये मतलब ये 2013 से 2022 तक का है, ये लेटेस्ट वाला है। तो इंडिया का रैंक फिफ्थ रहा in terms of investment received by startups offering artificial intelligence based products and services last year. Point समझिएगा, ऐसे स्टार्टअप जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कुछ ना कुछ प्रोडक्ट या सर्विस दे रहे हैं उनको मिला है, क्या मिला है? उनको मिला है इन्वेस्टमेंट। ओके, तो इंडिया को फिफ्थ रैंक पे रखा गया है किस टर्म में कि आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े हुए जितने भी स्टार्टअप हैं उनको कितना इन्वेस्टमेंट मिला। तो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर ये सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मिला वहाँ के एआई से रिलेटेड स्टार्टअप्स को, उसके बाद चाइना को, यूके को, इसराइल को और इंडिया का नंबर पांचवा आया। तो वर्ल्ड में हमारे पास फिफ्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट रिसीव हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड स्टार्टअप्स को, समझ के। और हमने काफ़ी जो टेक्नोलॉजिकली एडवांस देश माने जाते हैं उनको भी पीछे छोड़ा है, जैसे कि South Korea, Germany, Canada, Australia, इनको हमने सरपास कर दिया है। और हमें टोटल इन्वेस्टमेंट कितना मिला है इन स्टार्टअप्स को? 3.24 बिलियन यूएस डॉलर्स का। ओके, चलिए। Tibet ranked as world's least free country by Freedom House Index. Freedom House Index global watchdog कहते हैं फ्रीडम हाउस Index को, और उसने इशू किया है Freedom in the World Index 2023, और सबसे बॉटम पे रखा है तिब्बत को कि यहाँ पे भाई फ्रीडम बिल्कुल नहीं है। एंड इसी के साथ साथ साउथ सुडान और सीरिया भी हैं बॉटम पे, सिर्फ तिब्बत नहीं है, South Sudan, Syria and Tibet, क्योंकि तिब्बत हमारा पड़ोसी हो जाता है इसलिए हाईलाइट होना इंपॉर्टेंट है। सो ये थर्ड एनुअल रिपोर्ट है 2021-22 के बाद जो फ्रीडम हाउस ने निकाली है। और चाइनीज़ और तिब्बतन्स जो भी रह रहे हैं तिब्बत में उनको बेसिक ह्यूमन राइट्स भी नहीं मिल रहे हैं, बुद्धिज़्म के कल्चर को वहाँ डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, ऐसा इस रिपोर्ट ने सामने रखा है। <clears throat> Then best utilization of MP LADS fund in Gujarat. MP LADS fund क्या होता है और जितने भी स्टेट हैं जिनको ये फंड मिलता है उनमें से कौन सा स्टेट है जिसने इस फंड को सबसे बेटर तरीके से यूटिलाइज किया। So best utilization MP LADS fund का किया है गुजरात ने फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री के अंदर ये जो रिजल्ट सामने आया उसके हिसाब से। Gujarat had highest utilization to released fund ratio of MP LADS fund. अब ये एमपी लैड्स फंड पहले समझ लो। देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को फंड्स देती है, डिपेंडिंग क्यों देती है, उनके एमपीज के प्रपोर्शन के हिसाब से। तो जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स आपके होंगे उसके हिसाब से आपको फंड दिया जाएगा, बिकॉज वो जो एमपीज हैं वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर डेवलपमेंट वर्क के अंदर इस फंड को यूटिलाइज करते हैं, किया जाना होता है, इसी तरह से डेवलपमेंट होता है। तो central government scheme under which MPs are recommended development programmes और सालाना पाँच करोड़ तक का वो डेवलपमेंट कर सकते हैं और अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में। तो ये जो फंड मिलता है इसका बेस्ट यूटिलाइजेशन कौन से स्टेट ने किया नहीं किया, उसके हिसाब से रिजल्ट आया है कि टॉप पे कौन रहा, गुजरात रहा। और डेटा आया है ministry of statistics and programme implementation के द्वारा सामने, जो कि पार्लियामेंट के अंदर प्रेजेंट किया गया। उसके अलावा सिर्फ ऐसा नहीं गुजरात ने अच्छे से यूज़ किया, टॉप पे गुजरात रहा, उसके बाद झारखंड, कर्नाटका, केरला, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु ने भी अपना एमपी लैड्स फंड अच्छे से यूटिलाइज किया है ना। उसके अलावा हु गेट्स मोर मनी, कौन सा स्टेट है जिसको ज़्यादा मनी मिला एमपी लैड्स स्कीम के तहत। अब देखो आप बोलोगे ज़्यादा या कम क्यों मिलेगा, बिकॉज जो फंड रिसीव होते हैं सेंटर से हर स्टेट को, वो proportion to number of MPs होते हैं। आपके स्टेट से कितने एमपीज हैं उतना ही फंड ऑफकोर्स आएगा, बिकॉज हर एक एमपी के हिसाब से फंड मिलेगा। तो सबसे ज़्यादा फंड गया उत्तर प्रदेश के पास में 427.5 करोड़, क्योंकि यहाँ से 80 लोकसभा एमपीज हैं, और उसके बाद महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल। तो ये रहा एमपी लैड्स। एमपी लैड्स का फुल फॉर्म देख लीजिए, member of parliament local area development programme. 23 दिसंबर 1993 को लॉन्च किया गया था। 5 करोड़ पर एनम हर एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मिलता है। तो घपला करने के बहुत बड़ा स्कोप है यहाँ पे, कौन कितना से यूटिलाइज करता है उसकी फिर प्रॉपर रिपोर्ट वगैरह इशू की जाए। तो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में करने के लिए इनको मिलता है। लोकसभा और राज्यसभा एमपीज दोनों के हिसाब से दिया जाता है, और इसमें मैंडेटरी होता है कि 15% जो है ना फंड का, वो आप शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन वाले एरियाज को डेवलप करने के लिए लगाओगे। 7.5% सालाना आप शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन वाले एरियाज के अंदर लगाओगे। So this is how it goes. Which country was the highest source of foreign portfolio investor FPI in India in FY23 as per National Securities Depository? यानी कि नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में भारत में विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा देश रहा? कौन सा कंट्री है जिसने हमारे यहाँ सिक्योरिटीज, एंटरप्राइजेज और स्टॉक्स, इन सब में जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है वो सबसे ज़्यादा किया है? ठीक है, तो ये निवेश हमारे यहाँ पे किया है। कौन सा कंट्री है जिसने फॉरेन इन्वेस्टर पोर्टफोलियो के अंदर मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट इंडिया में किए? तो answer is United States, United States ने किए हैं। और कौन सा कंट्री है जिसके इन्वेस्टमेंट्स में ओवर द इयर्स गिरावट देखी गई है? Mauritius. FPI inflow Indian capital markets के अंदर, जो कैपिटल मार्केट्स होते हैं subject to market risk and all, so उनके अंदर मॉरिशस ने शार्पेस्ट डिक्लाइन दर्ज किया है। पहले काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, अ, मॉरिशस की तरफ से आता था कैपिटल मार्केट इंडिया के अंदर, अब वो शार्प डाउन दिखाया गया है। टोटल असेट अंडर कस्टडी, यानी कि ये जो इन्वेस्टमेंट है तो इनके जो एसेट्स हैं जो हम संभाल रहे हैं, तो टोटल असेट्स अंडर कस्टडी जो है मॉरिशस के वो 42% से डिक्लाइन हो गए हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें ओवरऑल, सिर्फ मॉरिशस की नहीं, ओवरऑल जो डिक्लाइन है तो 4.44% का डिक्लाइन एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर देखा गया। अगर हाईएस्ट ग्रोथ की बात करें, अब ये तो हमने डिक्लाइन की बात की, मॉरिशस का जो, अ, था एफपीआई वो सबसे ज़्यादा, अ, डिक्लाइन हुआ है। ग्रोथ किसने दिखाई है? हाईएस्ट ग्रोथ दिखाई है सिंगापुर के एयूसी ने। सो सिंगापुर ने बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के अब एफपीआई इंडिया के अंदर किया है और उसका जो, अ, हमारे पास एसेट अंडर कस्टडी है उसमें शार्प राइज देखा गया है। तो ये देख लीजिए सोर्स ऑफ मनी कहाँ से कितना पैसा आया इन आवर कैपिटल मार्केट। तो सबसे टॉप पे रहा यूएस, टोटल एयूसी के हिसाब से, शेयर के हिसाब से एटसेट्रा, फिर Singapore, Luxembourg, Mauritius, UK. Fine, चलिए। US emerges as largest trading partner of India in FY23। Commerce Ministry ने ये आंकड़े सामने रखे हैं कि लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर हमारा, जिससे हमने एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया हो, वो कौन रहा? वो रहा यूनाइटेड स्टेट्स। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा यूएस फाइनेंशियल ईयर 23 में, और ये वाणिज्य मंत्रालय ने सामने रखी है। 128.5 बिलियन यूएस डॉलर का ट्रेड हमने यूएस के साथ में किया है। सेकंड नंबर पे चाइना रहा, थर्ड नंबर पे यूएई रहा। ओके, फिर सऊदी अरेबिया भी आएगा। हम्म। So according to provisional data जो कि कॉमर्स मिनिस्ट्री ने रिलीज किया है, प्रोविजनल इन द सेंस कि अभी इसमें अगर और कोई माइनर, अ, फिल्टरिंग होनी है तो हो जाएगी। बायलेटरल ट्रेड यानी दो देशों के बीच में जो ट्रेड होती है, and, uh, the bilateral trade between India and US वो 7.65% से बढ़ गई है और बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर बनकर के 22-23 के अंदर इंडिया का यूएस उभरा है। Two way commerce with China जो है वो डिक्लाइन हो गया। हमने चाइनीज प्रोडक्ट्स के ऊपर बैन लगाया ही था तो डिक्लाइन दिखा है, उसका रिजल्ट 1.5% से ट्रेड गिर गई है। और यूएई थर्ड नंबर पे रहा, उसके बाद सऊदी अरेबिया रहा। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। China to be top contributor to global GDP in the next 5 years. India second रहेगा। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की रिपोर्ट के हिसाब से ये आंकड़े सामने आए हैं। सो डेटा रिपोर्ट आई एक ब्लूमबर्ग की, जो कि, अ, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का है उसके डेटा के हिसाब से रिपोर्ट सामने लाई है ब्लूमबर्ग ने। और वो कहता है कि भाई अगले पाँच साल के अंदर जो ग्लोबल जीडीपी है उसमें मैक्सिमम कंट्रीब्यूट कौन कर रहा होगा, चाइना कर रहा होगा, और सेकंड मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन इंडिया का रहने वाला है। सो, uh, जो चाइना है वो टॉप कंट्रीब्यूट तो करेगा ही ग्लोबल, uh, ग्रोथ के अंदर, लेकिन उसका जो शेयर है वो यूएस से डबल हो चुका होगा। यूएस का जो शेयर होगा ना अगले पाँच साल में ग्रोथ के अंदर जीडीपी में, उससे डबल हो चुका होगा चाइना का। देन, uh, इंडिया का सेकंड स्पॉट रहेगा और हम 12.9% टोटल ग्रोथ का रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। ठीक है जी, ओके चलो आगे। Hurun report, India retains third spot as a unicorn hub. Unicorn hub यानी कि जो यूनिकॉर्न्स बनते जा रहे हैं उसमें इंडिया का कौन सा स्पॉट रहा? इंडिया ने रिटेन किया है अपना थर्ड स्पॉट, यानी कि हम थर्ड नंबर पे ऐसे कंट्री हैं जिसके पास सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न्स हैं। यूनिकॉर्न्स क्या होती हैं? यूनिकॉर्न कंपनीज होती हैं जिनका वैल्यूएशन 1 बिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा का होता है और वो स्टार्टअप कैटेगरी के अंदर आ रही होती हैं, ठीक है, और प्राइवेट होती है, गवर्नमेंट की नहीं होती हैं। So unicorn is a privately held startup company जिसका वैल्यूएशन 1 बिलियन यूएस डॉलर को क्रॉस कर गया हो। और ये जो टर्म है यूनिकॉर्न, इसको वेंचर कैपिटलिस्ट एलिन ली ने फर्स्ट टाइम पब्लिश किया था, कॉइन किया था, कॉइन किया था, पब्लिश तो नहीं। सो इंडिया का थर्ड स्पॉट है किसके बाद में? यूएस और चाइना के बाद में। तो अब यहाँ पे देख लीजिए, यूएस में 666 यूनिकॉर्न्स, देन अगर हम बात करें चाइना की 316, 316, इंडिया की 68 यूनिकॉर्न्स। इंडिया के यूनिकॉर्न्स में भी सबसे पहले नंबर पे बायजूस का नाम है, दूसरे पे ड्रीम इलेवन का, तीसरे पे स्विगी का। ठीक है, बस इतनी सी बात है, आगे चलते हैं। इंडिया टोटल टैली, जो अगर हम प्री कोविड टाइम से अगर बात करें तो हमारे यूनिकॉर्न्स में 47% का इजाफा देखा गया है, बिकॉज स्टार्टअप कल्चर भी काफ़ी बढ़ गया, राइट। बस चलो, world's wealthiest cities report 2023 released. दुनिया की सबसे अमीर शहर कौन से हैं? तो टॉप किसने किया? न्यूयॉर्क ने किया है। किसने रिलीज किया पहले तो ये देख लो, हैनले एंड पार्टनर्स ने आ, ये रिपोर्ट पब्लिश की है और न्यूयॉर्क वेल्दिएस्ट सिटी के तौर पे सामने आया है। 3,40,000 रेजिडेंट्स मिलियनेयर्स हैं यहाँ पे, बहुत रईस लोग रहते हैं। सेकेंड नंबर पे जापान का टोक्यो आ रहा है और उसके बाद Bay Area, London and Singapore. तो ये top 5 wealthiest cities in the world है। अगर हम कंट्री वाइज बात करें तो सिटीज हो गई, कंट्री वाइज बात करें सबसे अमीर यूएस, बिल्कुल यूएस ने टॉप किया है, followed by China and Australia.
अब ये आ जाता है आपका सेकंड Kickstart Question और उसका आंसर, लॉजिस्टिक जंप। तो वर्ल्ड बैंक का जो लॉजिस्टिक Index है उसके हिसाब से इंडिया ने छह प्लेसेस का दिखाया जंप और अब हम कौन से रैंक पे आ गए? सो अब हम आ गए थर्टी एट्थ रैंक के ऊपर। टॉप किया सिंगापुर, फिनलैंड और जर्मनी ने फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पे। ठीक है, तो ये तो रहा पोस्टर। अब आ जाते हैं न्यूज़ पे। World bank logistic performance index 2023 India का रैंक रहा थर्टी एट, सिंगापुर ने किया है टॉप। ओके, सो कितने कंट्रीज में से? 139 कंट्रीज में से हम 38 रैंक पे हैं। लॉजिस्टिक Index का क्या मतलब है कि हमारे जो गुड्स हैं हम उनको बॉर्डर्स के अक्रॉस कितना स्पीडली, कितना स्मूथली, प्रॉपरली, रिलायबिलिटी के साथ, स्पीड के साथ भेजते हैं, पूरा मैनेज करते हैं, उसको हम लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस Index के बेसिस पे डिस्प्ले कर रहे हैं। So India improved its ranking by six places. पहले 2018 में जब लास्ट ईयर Index आया था तो फोर्टी फोर्थ रैंक था हमारा। बस आ जाओ आगे। सिपरी की रिपोर्ट आई है on trends in world military expenditure 2022। SIPRI क्या है? Stockholm international peace research institute, और ये मिलिट्री से रिलेटेड डेटा निकालता है। तो सिपरी की रिपोर्ट के आई है in trends in world military expenditure. World में अलग अलग जगह मिलिट्री के ऊपर कितना खर्चा किया गया है उस हिसाब से अगर हम देखें तो पूरे वर्ल्ड में मिलिट्री एक्सपेंडिचर 3.7% बढ़ा है और लार्जेस्ट थ्री स्पेंडर्स कौन रहे? US, China, Russia. Fourth number पे आता है इंडिया, उसकी स्पेंडिंग रही 81.4 बिलियन यूएस डॉलर की। और 56% जो वर्ल्ड का स्पेंडिंग हुआ है ना मिलिट्री एक्सपेंस, वो तीन देशों के अंदर यूएस, चाइना और रशिया ने ही किया है। ओके, तो ये हो जाते हैं सारे Index ranking Reports खत्म। अब हम चलते हैं हमारी सेकंड कैटेगरी की तरफ, which is sports. खेलकूद की बातें करते हैं। sports डे कब आता है? नेशनल sports डे बताइए, सोचिए, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को आता है। ओके, आगे बढ़े उससे पहले जल्दी से आपको जानकारी देते हैं एक क्वार्टरली ई बुक के बारे में, क्योंकि आप लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट आती थी कि मैम जो भी हम Current Affairs पढ़ते हैं वो थियोरी फॉर्म में पढ़ते हैं, काफ़ी हेल्पफुल है, लेकिन कुछ ऐसा आ जाए जिसमें हमें एमसीक्यूज से भी प्रैक्टिस करने को मिल जाए, तो इसलिए आपके लिए हम लेकर के आए हैं सवाल क्वार्टरली ई बुक, जिसके अंदर हर क्वार्टर का आपको एक कंपाइलेशन मिलेगा 300 एमसीक्यूज का Current Affairs के, और उनके साथ में उनका डिटेल एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा। तो आप एमसीक्यू पढ़ के पहले आंसर ट्राई कर लीजिए और नीचे एक्सप्लेनेशन पढ़ के वहीं से आप न्यूज़ भी प्रिपेयर कर सकते हो, चाहो तो रिवीजन के काम में भी ले सकते हो। क्वार्टर वन का ये इशू हो चुका है जनवरी टू मार्च का। कहाँ मिलेगा? Parcham classes dot in website पे मिलेगा। अगर आपको चारों क्वार्टर के चाहिए तो आप एनुअल subscription ले सकते हो, और ये subscription आपको कहाँ मिलेगा? ये PARCHAM ऐप के ऊपर मिलेगा। कोई भी कोर्स या subscription लेना हो तो PARCHAM ऐप पे जाइए, इंडिविजुअल पीडीएफ के लिए वेबसाइट पे जाइए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
सो, अब हम आ जाते हैं हमारे पहले माइलस्टोन क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि एक कैटेगरी खत्म हो चुकी है, तो माइलस्टोन मील का पत्थर। चलिए ये सवाल आपको मिलेगा sports कैटेगरी से। आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, नहीं आता तो वेट कीजिए। Who has become the first woman cricketer from India to be included in Wisden Cricketers Almanack, जिसको क्रिकेट की बाइबल भी कहा जाता है, क्रिकेटर्स की दुनिया की बाइबल कहते हैं ना। सो विजडन क्रिकेटर एल्मरैक में शामिल होने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? ओके, और इसी कैटेगरी से आपको पिछले वीडियो में मैंने साइनिंग ऑफ क्वेश्चन भी पूछा था, है ना, उसका आंसर भी मिलेगा। चलो तो मैं, शुरुआत करते हैं एफ वन रेस के साथ में। Max Verstappen wins 2023 Australian Grand Prix. अब देखो अलग-अलग ग्रैंड प्रीज होती रहेंगी पूरे सीजन के अंदर। तो मैक्स वर्स्टैपन पिछले सीजन में मेजॉरिटी जीते थे, तो हम इनका नाम तो याद करते ही नहीं है। कोई और कोई रेस जीतेगा अगर एफ वन का तो वो हम याद कर लेंगे। तो अभी के लिए सीधा ध्यान रख लीजिए बस, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्री किसने जीता है? मैक्स वर्स्टैपन ने जीता है। किसको बिलोंग करते हैं ये? रेड बुल नीदरलैंड्स को रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मूला वन के अंदर वर्ल्ड चैंपियन भी हैं ये। ओके, चलिए। Five Indian cricketers bestowed with honorary life membership of MCC. So MCC, पांच भारतीय क्रिकेटरों को एमसीसी की मानद आजीवन सदस्यता प्रदान की गई, जो कि बहुत प्रेस्टीजियस मेंबरशिप मानी जाती है। सो मार्लिबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी जो है, जो कि ओन भी करता है लॉर्ड्स क्रिकेट स्टेडियम इंग्लैंड का, उन्होंने वो लोग ये ऑनररी मेंबरशिप प्रोवाइड करते हैं। टोटल कितने लोगों को मिली है? सत्रह नए मेंबर को मिली है। उनमें से कितने इंडियंस हैं? फाइव इंडियन क्रिकेटर्स हैं। उनके नाम क्या क्या हैं? महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह, सुरेश रैना, मिथाली राज एंड झूलन गोस्वामी। तो three male cricketers and two female cricketers को एमसीसी के अंदर ऑनररी मेंबरशिप दी गई है। ओके, तो ये लास्ट वीडियो में जब हम नेशनल न्यूज़ और बैंकिंग और फाइनेंस न्यूज़ पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने आपको साइनिंग ऑफ क्वेश्चन पूछा था कि कौन आ, पहली महिला अंपायर बन गई हैं men's T twenty international match के अंदर अंपायरिंग करने वाली, और इन्होंने रिकॉर्ड बनाया, यानी हिस्ट्री लिखी। And answer is Kim Cotton. New Zealand की किम कॉटन है जो कि पहली फीमेल अंपायर हैं to do umpiring in T twenty international men's cricket match. So New Zealand की Kim Cotton becomes first female umpire to officiate men's T twenty international. New Zealand की किम कॉटन पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बनी। ऑकलैंड न्यूजीलैंड में बॉर्न है, उसको बिलोंग करती हैं, और इन्होंने अंपायरिंग कब की? जो सेकंड टी ट्वेंटी इंटरनेशनल चल रहा था न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच में, उस दौरान इन्होंने अंपायरिंग की है। <coughs> Okay, another major achievement from Indian cricketers, और यहीं से रिलेटेड अभी आपका माइलस्टोन क्वेश्चन भी मिलेगा आपको उसका आंसर। सूर्य कुमार यादव विजडन्स की leading T twenty cricketer in the world के तौर पे शामिल किए गए हैं विजडन जो हम, अ, ने अभी देखा था that Wisden Cricketers Almanack, Wisden Cricketers Almanack में हमारे कुछ लोगों के नाम शामिल हो चुके हैं और उनमें से एक अभी हमने देखे सूर्य कुमार यादव, और दूसरा नाम जो मैंने आपसे माइलस्टोन क्वेश्चन में पूछा था वो है हरमनप्रीत कौर। ओके, अब क्यों और किस तरह से हुए हैं वो पूरी न्यूज़ देखते हैं। So Surya Kumar Yadav named, uh, Wisden's leading T twenty international cricketer. किस नाम से इनको या किस टाइटल में इनको दर्ज किया गया है? Leading T twenty international cricketer. और हरमनप्रीत कौर को भी टॉप ऑनर मिला है। विजडन क्रिकेटर्स एल्मेनाक ने एक लिस्ट जारी की है top 5 cricketers of the year की 2022 के लिए, और साथ ही साथ उन्होंने इंडिया की विमेन कैप्टन हरमनप्रीत कौर का भी नाम शुमार या शामिल किया है। तो सूर्य कुमार यादव को तो T twenty international T twenty cricketer of the year के लिए ऐड किया गया और हरमनप्रीत कौर को फर्स्ट वुमेन क्रिकेटर, अ, बस उनका एक मेंशन आया, स्पेशल मेंशन, तो पहली महिला क्रिकेटर बन जाती हैं जो इस एस्टीम लिस्ट का पार्ट बनी है। इसके अलावा बेन स्टोक्स जो हैं इंग्लैंड के, उनको best cricketer in the world 22-23 के तौर पे शामिल किया गया है अमंग मेल प्लेयर्स। अब अगर विजडन क्रिकेटर्स एल्मेनाक की हम बात करें, लाइक I told you, इसे बाइबल ऑफ क्रिकेट कहा जाता है। बहुत पुरानी किताब है और प्रेस्टीजियस कंपाइलेशन इस बुक का माना जाता है। 1864 में शुरू की गई थी इंग्लिश क्रिकेटर जॉन विजडन के द्वारा और इसको एनुअली पब्लिश किया जाता है यूनाइटेड किंगडम के अंदर। बाइबल ऑफ द क्रिकेट, ये जो टर्म है इसको पहली बार 1930 में दी थी एलन वॉ ने। ओके, तो ये सारी बातें आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। Sharjah stadium stand named after, after Sachin Tendulkar. तो सचिन तेंदुलकर जी ने अपना फिफ्टियथ बर्थडे सेलिब्रेट किया और उस फिफ्टियथ बर्थडे सेलिब्रेशन के टाइम काफ़ी सारी, अ, अलग-अलग जगह इनके ऑनर में बहुत कुछ शुरू किया गया। उसमें से एक था शारजा स्टेडियम के स्टैंड को नाम दिया गया है सचिन तेंदुलकर के नाम पे। सो वेस्ट स्टैंड जो है शारजा क्रिकेट स्टेडियम का यूएई के अंदर, उसको नाम दे दिया गया है सचिन तेंदुलकर स्टैंड। ठीक है, चलिए। और, अ, शारजा क्रिकेट स्टेडियम की अगर हम बात करें तो इसने Guinness book of, book of world record भी बनाया है। वन डे International सबसे ज़्यादा अगर किसी स्टेडियम में खेले गए तो यहाँ खेले गए थे एंड 244। चलिए उसके आगे बढ़ते हैं, अभी और आएगा the iconic Sydney cricket ground. अब ये तो शारजा की बात थी, अब सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पे आ जाओ। Iconic Sydney cricket ground unveiled a gate named after which player? तो सचिन तेंदुलकर जी के नाम पे सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में एक नया गेट अनवील किया गया, अनावरित किया गया, और उसका नाम भी सचिन तेंदुलकर के नाम पे रखा गया है। दो गेट मतलब, अ, दो लोगों के नाम पे, अ, वहाँ पे गेट्स अनवील किए गए हैं। तो एक तो हो जाते हैं सचिन तेंदुलकर और उसके साथ साथ ब्रायन लारा। ठीक है, एक और पिक्चर हम देखते हैं, ये देखिए, तो सचिन को तो आप जानते ही हैं, ये रहा ब्रायन लारा सचिन तेंदुलकर गेट्स। तो ये अनवील किए गए कहाँ पे? सिडनी क्रिकेट ग्राउंड। कहाँ पे है भाई? ऑस्ट्रेलिया के अंदर है। Hope we have not missed on anything. Yes, चलिए। <coughs> Argentina becomes number one football team in the world in FIFA rankings 2023। तो फीफा ranking 2023 सामने आई है और अर्जेंटीना पहली बार टॉप टीम बन करके उभरी है। Federation international the football association that is FIFA, उसने रिलीज किया इंटरनेशनल फुटबॉल टीम की ranking एंड अर्जेंटीना ने किया है top for the first time in 6 years. हमेशा फर्स्ट टाइम नहीं कि पहली बार ही नहीं, 6 सालों में पहली बार। तो पहली बार जब भी आप सुनो ना, थोड़ा आसपास देख लिया करो, because news कई बार मिसलीडिंग हो जाती है। तो जैसे आर्टेमिस 2 मिशन है जो अब हम देखेंगे नासा का, तो मून पे पहली बार नहीं जा रहे इंसान, 50 सालों से भी ज़्यादा सालों बाद अब पहली बार जा रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह से ये थोड़ा सा मिसलीडिंग हो जाता अगर मैंने सेंटेंस कंप्लीट नहीं किया होता। अर्जेंटीना 6 सालों में पहली बार वापस फर्स्ट नंबर पे आया है। और, अ, फीफा 1904 के अंदर गवर्निंग बॉडी जो है उसको इस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर्स ज्यूरिख स्विट्जरलैंड के अंदर है और इसके करंट प्रेसिडेंट कौन है? जियानी इन्फेंटिनो। और ये देख लीजिए आप ranking, तो अर्जेंटीना, फ्रांस, ब्राजील ये टॉप 3 देश रहे। Odisha's Bhubaneswar to host 2023 Intercontinental Cup in June. तो ओडिशा के भुवनेश्वर में 2023 का इंटरनेशनल कॉन्टिनेंटल कप होगा और ये 4 टीम्स के बीच में होगा, इंडिया, लेबनान, मंगोलिया और वनुआतु। और ये 4 team hero international hero sponsor है, इंटरनेशनल कप है, 4 टीम्स के बीच में ही होता है। ये थर्ड एडिशन है, इससे पहले मुंबई और अहमदाबाद में खेला जा चुका है, ठीक है, जून के अंदर होना है। AIFF that is All India Football Federation, India से रिलेटेड, हाँ, announces minimum wage for women players. So अभी, आ, जो women league, Indian women league होना है, चल रहा है I think, हाँ, तो उसमें जो विमेन प्लेयर्स हैं उनके, उनके पेमेंट से रिलेटेड, उनके मिनिमम वेज से रिलेटेड अनाउंसमेंट आया कि जो भी टॉप 8 टीम्स होंगी उनमें कम से कम 10 खिलाड़ी ऐसे होने चाहिए जिनको 3.2 लाख पर प्लेयर के हिसाब से वेजेस दिए जा रहे हों। तो एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया गया है कि इतना तो आपको पे करना ही करना है टॉप 8 टीम्स जो होंगी इंडियन विमेन लीग की उनको, ठीक है। बस इतनी बात है ताकि, अ, थोड़ा सा यहाँ पे भी पेमेंट वगैरह को रिस्ट्रक्चर किया जा सके। और कल्याण चौबे हैं जो कि AIFF के प्रेसिडेंट हैं। Who is Priyanshu Rajawat? तो प्रियांशु राजावत कौन हैं जिन्होंने अभी अगेन एक जीत के साथ अपना नाम और परचम लहराया है। The first Indian to win a badminton world tour title in 2023। पहले इंडियन हैं जिन्होंने बैडमिंटन वर्ल्ड टूर टाइटल जीता है और वो भी इनका मेडन, अ, फाइनल में एंट्री थी और उसमें इन्होंने जीता। तो India Priyanshu Rajawat wins maiden men's single title 2023 Orleans master badminton tournament, super 300 होगा I think.
इतनी न्यूज़ होती है, हम भी कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। I don't know मैंने लिखा है नहीं लिखा है, चलिए एनीवेज इसमें नहीं होगा शायद। एनीवेज, तो India's Priyanshu Rajawat win his maiden men's single title 2023 का ऑर्लियंस मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट, और इन्होंने डेनमार्क के खिलाड़ी मैग्नस जोहानसन को हराया है। कहाँ हुआ ये? ये फ्रांस के अंदर हुआ। 21 ईयर ओल्ड हैं ये, मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं प्रियांशु राजा, राजावत, और ये जो थॉमस कप में हमारी टीम जीती थी उन उस टीम का भी हिस्सा थे। तो अगर हम 2023 ऑर्लियंस मास्टर्स की विनर्स की बात करें तो मेंस कैटेगरी के अंदर प्रियांशु राजावत जीते हैं और विमेंस कैटेगरी में कैरोलिना मैरिन जो कि स्पेन से हैं। आर्चरी वर्ल्ड कप 2023 तीरंदाजी, India won 4 medals in Antalya. So Turkey के अंदर ये हुआ और इंडिया 4 मेडल लेकर के आया, जिसमें 2 गोल्ड शामिल हैं, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज है। गोल्ड किस किस ने जीता है? एक तो ज्योति सुरेखा वेनम ने विमेंस इंडिविजुअल के अंदर लिया है और दूसरा ज्योति सुरेखा वेनम और ओजस प्रवीण का जो जोड़ी थी उन्होंने जीता है। तो 2 गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज के साथ में हमने आर्चरी वर्ल्ड कप 2023 स्टेज 1 जो है वो कंप्लीट किया। India won total 14 medals in Asian Wrestling Championship 2023। Asian Wrestling Championship में हम टोटल 14 मेडल लेकर के आए हैं, जिसमें एक गोल्ड भी शामिल है और वो गोल्ड अमन सहरावत ने 57 केजी फ्री स्टाइल रेसलिंग के अंदर जीता है। तो ये कौन सा एडिशन हुआ इस एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप का? थर्टी सिक्स एडिशन हुआ। कब और कहाँ हुआ? अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर हुआ, April 9 से 14 के बीच हुआ। Last year if you remember तो उलान बातर मंगोलिया के अंदर ये हुआ था थर्टी फिफ्थ एडिशन। तो थर्टी सिक्स एडिशन कजाकिस्तान के अंदर हुआ है। 14 मेडल हमने लिए हैं, जिसमें एक गोल्ड है, 3 सिल्वर है और 10 ब्रॉन्ज शामिल है। मेडल टैली की अगर हम बात करें तो टॉप पे रहा कजाकिस्तान ही जो होस्ट कर रहा था, फिर जापान और ईरान। हमारा पोजीशन सेवेंथ है टोटल मेडल टैली के अंदर। अब आप ये पिक्चर में देख सकते हो। <coughs> एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023, एक गोल्ड, 3 सिल्वर, 10 ब्रॉन्ज, टोटल 14 मेडल। अमन सहरावत 57 केजी फ्री स्टाइल के अंदर जीते हैं और बाकी सारे मेडल विनर्स यहाँ पे। बाकी सबके नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है वैसे। जब बहुत सारे मेडल्स आते हैं गोल्ड वाली कैटेगरी अच्छे से याद रखिए। अगर बहुत इंपॉर्टेंट चैंपियनशिप्स होती हैं तो कई बार सिल्वर भी पूछा जा सकता है। और total number of medals. So fit India champion Arjun Vajpayee summits Mount Annapurna. So Arjun Vajpayee जो कि फिट इंडिया चैंपियन है, फिट इंडिया मुहिम था जो चलाया गया था कि भाई फिट रहिए, 2019 29 अगस्त को इसको लॉन्च किया गया था। 29 अगस्त sports डे है ना, नेशनल sports डे। तो अर्जुन वाजपेयी हैं, इन्होंने माउंट अन्नपूर्णा को समिट कर लिया है और पहले इंडियन मैन बन जाते हैं ऐसा करने वाले। टेंथ हाईएस्ट माउंटेन है ये इन द वर्ल्ड और eight thousand nine eight thousand ninety one metres ऊंचाई है। कहाँ आती है माउंट अन्नपूर्णा? नेपाल के अंदर आती है। बस मोटी मोटी इतनी बात है जो आपको ध्यान रखनी है। Now who is he? He he is a veteran actor also और ये रग्बी में भी इंडिया को कई बार रिप्रेजेंट कर चुके हैं और इनके नाम पे अब एक स्टेडियम, रग्बी स्टेडियम का नाम रखा गया है। So Bollywood actor Rahul Bose gets Odisha's rugby stadium named after him. Odisha का एक रग्बी स्टेडियम है जो राहुल बोस के नाम पे रखा गया है। एंड अगर आप यहाँ देख सकते हो पिक्चर में <coughs> राहुल बोस रग्बी स्टेडियम। सो बॉलीवुड अभिनेता राहुल बोस ने ओडिशा के रग्बी स्टेडियम का नाम उनके नाम पर रख, राहुल बोस ने नहीं रखा है, ओडिशा में रखा गया है। Veteran Bollywood actor Rahul Bose inaugurated a rugby stadium in Odisha जो कि उनके नाम पे रखा गया है और वो करंटली प्रेसिडेंट भी हैं इंडियन रग्बी फुटबॉल यूनियन के। रग्बी इंडिया जो है ना उसके प्रेसिडेंट के तौर पे भी काम कर रहे हैं जो कि मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है और रग्बी जो खेला जाता है इंडिया में उसको गवर्न करती है ये बॉडी। इन्होंने इंडिया को 17 नेशनल रग्बी मैचेस में रिप्रेजेंट किया है। So he is a professional rugby player. Then which Indian city is set to host 2023 Asian Champions Trophy Hockey Tournament? कौन सा भारतीय शहर 2023 एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी करने के लिए तैयार है? And the answer is Chennai. Chennai host करेगा इसको और पहली बार इंडिया रादर होस्ट करने जा रहा है इस इवेंट को। सेवेंथ एडिशन ये Asian champions trophy hockey tournament का होना है। कब होगा? अगस्त के अंदर होगा और इसमें छह टीम्स पार्टिसिपेट करेंगी, India, Pakistan, South Korea, Malaysia, Japan and China. और ये प्रिकर्सर की तरह काम करेगा, यानी एक इवेंट के पहले ये इवेंट किया जाएगा। मेन इवेंट कौन सा है? 2023 एशियन गेम्स जो कि चाइना के अंदर हांगझाओ के में सितंबर में होने हैं। Saudi Arabia receives flag to host FEI World Cup Finals 2024. Saudi Arabia को हरा झंडा मिल गया है या फ्लैग रिसीव हो गया है कि हाँ जी आप FEI World Cup Finals जो है 2024 का वो आप होस्ट करेंगे। सो रियाद होस्टेड नहीं है, विल होस्ट आएगा। Riyadh will host FEI World Cup equestrian जो होता है, घोड़ों से रिलेटेड जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं, हॉर्स जंप्स हो गए etcetera. So FEI World Cup finals April 2024 के कहाँ, 2024 में कहाँ होंगे? रियाद के अंदर होंगे। और फर्स्ट टाइम ये जो इवेंट है मिडल ईस्ट कंट्रीज के अंदर किया जाएगा। ये एनुअल इंटरनेशनल कंपटीशन है जो कि वर्ल्ड के best jumping and riders horses के बीच में होता है। फेडरेशन इक्वेस्ट्र इंटरनेशनल है, FEI का ये फुल फॉर्म है और 1921 के अंदर इसको बनाया गया था। गवर्निंग बॉडी है जो कि इक्वेस्ट्रियन जो घोड़ों से रिलेटेड जंपिंग और ड्रेसेज सेज और किस तरह से उनकी ब्यूटी होती है, कैसे चलते हैं, कैसे कूदते हैं, सारी चीज़ें इसमें करवाई जाती हैं। ठीक है, चलिए ऑलराइट, सो sports कैटेगरी हो जाती है ख़त्म। अब चलते हैं हमारी थर्ड एंड फाइनल कैटेगरी की तरफ, and that is international news, अंतर्राष्ट्रीय खबरें जो कि हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। और उस पर बढ़े उससे पहले जल्दी से आपको बता देते हैं, जिस तरह से आप करंट अफेयर यूट्यूब के थ्रू पढ़ते हो उसी तरह से आप चाहें तो स्टैटिक जीके की और अपने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी सब और static like I told you, इन सब की तैयारी भी कर सकते हैं। यूट्यूब पे भी कंटेंट काफ़ी सारा अवेलेबल है, बट अगर आपको और ज़्यादा डेप्थ में और डिटेल कॉम्प्रहेंसिव कवरेज चाहिए तो you can go for this SSC course. अब ये कहने के लिए SSC कोर्स है because direct target हमने SSC को किया है, लेकिन SSC के लेवल की जब आप तैयारी कर रहे होते हो तब आप बहुत सारे एग्जामिनेशन की साइमल्टेनियसली तैयारी कर सकते हो। तो नाम एक है पर गुण बहुत सारे हैं। सो आप किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, फॉर that matter अगर आप स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो तो भी ये आपके लिए अच्छा खासा बेस प्रोवाइड करेगा if you are a beginner. बाकी अगर आप SSC की तैयारी कर रहे हो, आपके मिलिट्री सर्विसेज से रिलेटेड कोई एग्जाम हो गया तो these will be very good courses for you. Individual course भी मिल जाएगा, जैसे स्टैटिक जीके का मैं ले रही हूँ निमोनिक्स के थ्रू, बाकी history, geography, polity, economy, science सारा आपको पैकेज में भी मिल जाएगा, इंडिविजुअल भी मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, तो चेकआउट कर लीजिए PARCHAM ऐप पे जाकर के अबाउट ऑल these courses. वहाँ पे सारा कंटेंट दिया हुआ है, आपको इंट्रोडक्टरी वीडियोस वगैरह दिए हुए हैं, you can go through it. So PDF, video, everything. Do use the code for discounts, और अलग-अलग डिस्काउंट अलग-अलग समय पे आते रहते हैं, वीकेंड पे भी आते रहते हैं, फेस्टिव ऑफर्स भी आते रहते हैं, तो काफ़ी अच्छा खासा डिस्काउंट आपको मिल जाता है। Do checkout. अगर आपको नहीं समझ आ रहा कहाँ से डिस्काउंट मिले तो you can always drop a mail and at parchamclasses zero six at Gmail dot com या ऐप चैट में आप पूछ सकते हो, वहाँ पे टीम आपको प्रॉम्प्टली रिस्पॉन्ड कर देगी। ठीक है, चलते हैं। <clears throat> ओके, सो अब हम आते हैं हमारे माइलस्टोन टू क्वेश्चन पे। दो पड़ाव पार हो चुके हैं, अब दूसरे क्वेश्चन की बारी है। ये international news से रिलेटेड क्वेश्चन है, आंसर आता है लिख दीजिएगा, नहीं आता वेट कीजिए, मिलेगा इसी वीडियो में। Who took oath as the twenty second president of Bangladesh? Bangladesh के बाईसवें राष्ट्रपति के तौर पर किसने शपथ ली है? आंसर आता है तो मेंशन। चलिए शुरू करते हैं। NASA astronaut Christina Koch becomes the first woman to go around the moon. अभी गई नहीं है, जाएँगी, ठीक है। सो नासा के अंतरिक्ष यात्री, यात्री क्रिस्टीना कोच चंद्रमा के चारों ओर जाने वाली पहली महिला बनी, जो जाएँगी, जाने वाली यानी जो जाने वाली हैं। तो अनाउंसमेंट हो चुका है, एक मिशन है आर्टेमिस टू मिशन, राइट, नासा का और कैनेडियन स्पेस एजेंसी का। तो उन्होंने अनाउंस किया है कि हम अपने चार एस्ट्रोनॉट भेजने वाले हैं इस मिशन के अंदर, तीन मेल्स हैं और एक फीमेल है, और वो पहली फीमेल चाँद पे जाने वाली पहली महिला बनने जा रही है और उनका नाम है क्रिस्टीना कॉच, ठीक है, और वो नासा को बिलोंग करती हैं। आप देख लीजिए। Then, uh, what else, Artemis two mission जो है पहला क्रूड वोयाज होगा अराउंड द मून। अब पहला मतलब पहली बार चाँद पे तो इंसान जा नहीं रहा है, ये 50 साल से भी ज़्यादा में अब पहली बार होगा। सबसे पहले अपोलो मिशन गया था 1972 में और उसके बाद अब जाएगा आर्टेमिस टू मिशन, जिसमें चार लोग होने वाले, एक महिला, तीन आदमी। तीन आदमियों में से एक आदमी ऐसा है जो पर्सन ऑफ कलर यानी अफ्रीकन अमेरिकन है, पहला जो चाँद पे जाएगा, और उनका नाम है Victor Glow Glover, Victor Glover. So चार लोगों के नाम पहले देख लीजिए, Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Hammock Koch, ये तीनों नासा को बिलोंग करते हैं, एंड जेरेमी हैंसन जो कि कैनेडियन स्पेस एजेंसी को बिलोंग करते हैं। सो नॉन अमेरिकन पर्सन पहले जो चाँद पे जाने वाले हैं जेरेमी हैंसन हो जाएँगे, पहले पर्सन ऑफ कलर यानी अफ्रीकन ओरिजिन के, तो वो हो जाएँगे विक्टर ग्लोवर, पहली महिला तो क्रिस्टीना कॉच। ठीक है, सारे समझ में आ गए। चलिए, Who is appointed as the first chief of NASA's Moon to Mars program? NASA के चंद्रमा से मंगल कार्यक्रम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मून तक ही नासा रुकने नहीं वाला, वहां से फिर मार्स तक की खोज आगे बढ़ाई जाएगी, है ना। मून टू मार्स ये जो पूरा प्रोग्राम है, इसके फर्स्ट चीफ के तौर पे यानी प्रमुख पर्सन के तौर पे किसको अपॉइंट किया गया है? इंडियन ओरिजिन के Amit Kshatriya. So Indian origin robotics engineer to lead moon to Mars program, Amit Kshatriya. ध्यान रखिएगा, इंडियन ओरिजिन के इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Cuba's president Miguel Diaz Canel win second term poll. तो क्यूबा के प्रेसिडेंट दोबारा आ गए हैं इसी पोजीशन पे, तो सेकंड टर्म भी पूरी करेंगे, तो क्यूबा के प्रेसिडेंट पूछ लिया जाएगा, तो क्यूबा से क्यूब ध्यान रख सकते हो। और मिगेल डियाज कैनल से डियाज डाइस होता है ना, डाइस जो हम लूडो खेलते हैं तो डाइस चलाते हैं, क्यूब जैसा ही शेप होता है, तो ये छोटा सा आपके लिए हिंट का काम कर जाएगा। क्यूबा के प्रेसिडेंट डियाज से डाइस याद रख सकते हो। 2018 में पहली बार वो बने थे प्रेसिडेंट और अब सेकेंड टर्म के लिए आ गए हैं। क्यूबा ये रहा, आ, ये कैरेबियन कंट्रीज आते हैं उधर ही। Aleksander Ceferin re-elected president of UEFA for four years. UEFA के प्रेसिडेंट के तौर पे री इलेक्ट हुए हैं अलेक्जेंडर, नॉट कैफरिन, ये है सेफरिन। क्या है ये? सेफरिन है। ये क की तरह साउंड नहीं होता, यहाँ पे स की तरह साउंड होता है। तो Union of European Football Association के प्रेसिडेंट चार साल के लिए रीअपॉइंट हो गए हैं ये। बस इतनी बात है जो आपको ध्यान रखनी है, nothing more than that. Mohammad Shahabuddin आ गए आपके माइलस्टोन क्वेश्चन के जवाब लेकर के हम। So Mohammad Shahabuddin takes oath as the twenty second president of Bangladesh.
और, अ, इन्होंने शपथ 24 अप्रैल को लिए ढाका बांग्लादेश के अंदर, और ये फ्रीडम फाइटर रह चुके हैं, जूरिस्ट रह चुके हैं, पॉलिटिशियन हैं। चलिए, Finland becomes thirty first member of NATO, North Atlantic Treaty Organisation जो है उसके 31वें मेंबर के तौर पे किसने ज्वाइन कर लिया है? फिनलैंड ने ज्वाइन कर लिया है। और फिनलैंड रशिया के साथ 1300 किलोमीटर की, 1300 किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है और ऑब्वियसली अपने सिक्योरिटी रीजन से वो नेटो का मेंबर बन गया है। स्वीडन ने भी अप्लाई किया था पर उसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी गई है टर्की और हंगरी ने, तो भाई जब तक सहमति नहीं आती नहीं बन सकते। So North Atlantic Treaty Organisation की अगर हम बात करें तो 1949 में बनी थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम के अंदर है और इसके सेक्रेटरी जनरल हैं जेन स्टोल्टनबर्ग। ओके, यहाँ पे देख लीजिए, ये रहा फिनलैंड जो कि नेटो का थर्टी फर्स्ट मेंबर बना है। स्वीडन की जो रिक्वेस्ट है वो खारिज हो गई। Bahrain launches golden licence to attract large scale investment projects. बड़े पैमाने पर निवेश परियोजनाओं को आकर्षित करने के लिए बहरीन, बहरीन हिंदी में बोलते हैं, बहरीन ने गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया है। अब ये गोल्डन लाइसेंस दो तरफा बेनिफिट होगा। एक तो यहाँ के लोगों के लिए बेनिफिट होगा कि जब इन्वेस्टमेंट्स आएंगे तो रोजगार आएगा, इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा, जॉब्स क्रिएट होंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। और जो, अ, ये इन्वेस्टमेंट लेकर के आ रही हैं कंपनीज, उनको क्या बेनिफिट है भाई? ये गोल्डन लाइसेंस आप दे रहे हो तो वो क्यों आए? क्योंकि उनको बहुत सारे गवर्नमेंट से बेनिफिट्स मिलेंगे, उनको बहुत ईजिली ज़मीन मिलेगी अपने प्रोजेक्ट्स चलाने के लिए, आपके जो भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो सरकार की फटाफट हो जाएंगी, फाइनेंशियल सिस्टम सपोर्ट मिल जाएगा, ये सारे दोनों तरफ के बेनिफिट्स हैं। तो बहरीन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है new initiative golden licence to incentivise investments and creation of job. तो जो इन्वेस्टमेंट लाएगा उनको इंसेंटिव मिलेंगे और हमारे लोगों को जॉब्स मिलेंगे। Design to provide streamlined services and benefits to local and foreign businesses, right. Eligibility क्या है? जो भी 50 मिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा के इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको इस गोल्डन लाइसेंस को दिया जाएगा, या फिर जो 500 जॉब्स से ज़्यादा क्रिएट करेंगे, ठीक है। ओके, नाउ ये पिक्चर देख लीजिए, ये एक बीमारी है जो कि वीट ब्लास्ट, वीट के अंदर, गेहूं के अंदर और, अ, राइस के अंदर होती है और उससे जुड़ा हुआ ये पॉइंट है। What is मैग्नेफ Magnaporthe oryzae which was seen in news recently. हाल ही में समाचारों में देखा गया मैग्नापोर्थे ओरिजा, ओरिजे नहीं ओरिजा, ओरिजे है वैसे, जो भी आप प्रोनाउंस करें, मैग्नापोर्थे ओरिजे क्या है ये बेसिकली? तो ये एक फंगस है। ये किसका नाम है? मैग्नापोर्थे ओरिजे, ये एक फंगस का नाम है और ये किस पे अटैक करती है? ये वीट पे अटैक करके वीट ब्लास्ट नाम की एक बीमारी कॉज करती है, जिससे पूरी की पूरी फसल खराब हो रही है। कहाँ पे? साउथ अमेरिका में। और रिसर्चर्स का और साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि फैलने वाली बीमारी है और ये और भी देशों में फैल सकती है और ये मेजरली वीट और राइस को अटैक कर रही है, ठीक है। और ये जो इन्फेक्शन है ये पहले भी एशिया के अंदर और अफ्रीका के अंदर 2016-18 में रिपोर्ट किया गया था, तो फसल की बर्बादी काफ़ी होती है।
WHO certified which countries as malaria free recently? World Health Organization ने कौन से देशों को मलेरिया फ्री हाल ही में घोषित किया है? Answer is Azerbaijan and Tajikistan. So Azerbaijan Tajikistan को world malaria, world malaria day तो छोड़ो, अ, को मलेरिया फ्री घोषित कर दिया गया है और 2012 एंड 14 से यहाँ पे मलेरिया के केसेस नहीं देखे गए हैं। 42 कंट्रीज और टेरिटरीज हैं जो कि मलेरिया फ्री हैं। आप जल्दी से बता दो, याद करवा चुकी हूँ, वर्ल्ड मलेरिया डे कब आता है, बताओ बताओ। फर्स्ट पार्ट जो था वीडियो का, अ, monthly current affairs का, उसमें याद करवाया था। Which country has become the first country in the world to approve a new malaria vaccine from Oxford University with children under the age of 3 in line to benefit? मतलब कौन सा देश ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक नए मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है जिसमें 3 साल की उम्र से कम बच्चे लाभान्वित होंगे। तो 3 साल से छोटे उम्र के बच्चों के लिए मलेरिया वैक्सीन को अप्रूवल मिला है। ये वैक्सीन किसने बनाई है? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बनाई है। और कौन से देश ने ये अप्रूवल दिया है? दिया है घाना ने, साउथ अफ-, अ, सॉरी, अफ्रीका के घाना ने अप्रूवल दिया है। और पहली बार ऐसा हुआ है कि एडवांस या डेवलप्ड कंट्रीज से पहले अफ्रीकन कंट्री के अंदर कोई वैक्सीन लागू कर दी गई है। ये जो, अ, अफ्रीकन कंट्रीज होती हैं उनके अंदर मस्कीटो बाइट्स और मलेरिया के बहुत केसेस प्रेवलेंट हैं। 6 lakh people each year mosquito borne disease से मारे जाते हैं, राइट। सो यहाँ पे इसलिए ये वैक्सीन को फटाफट लागू किया गया। India's External Affairs Minister Dr. Jaishankar has inaugurated the Buzi Bridge constructed as a part of 132 kilometer Ticabuzzi Nova Sofala Road project in which country? तो भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने किस देश में 132 किलोमीटर टिकाबुजी नोवा सोफला रोड परियोजना के हिस्से के रूप में बुर्जी ब्रिज जो बना है उसका उद्घाटन किया है? मोजाम्बिक। तो ये जो ब्रिज है भाई ये कहाँ बनाया गया? ये मोजाम्बिक में बनाया गया। क्या नाम है ब्रिज का? बुर्जी ब्रिज, बुर्जी, बुजी, बुर्जी या बुर्जी <laughs> याद कर लो, मोजाम्बिक बुजी ब्रिज। सो इंडिया और, अ, मोजाम्बिक गवर्नमेंट दोनों के सहयोग से ये बना है। तो national highway authority of India ने कोलैबोरेट किया मोजाम्बिक के साथ और ये कंस्ट्रक्ट करवाया गया है। <clears throat> मोजाम्बिक की location just in case you do not know, तो ये अफ्रीका है, ये आ जाता है मोजाम्बिक, <coughs> इसके इस साइड में इंडियन ओशन आ जाता है, ठीक है। Mozambique is located in south eastern Africa, Indian Ocean to the east. और पोर्टुगीज यहाँ पे 1498 में आए थे, उन्होंने मोजाम्बिक को कॉलोनाइज किया था और, अ, 1975 में इसने इंडिपेंडेंस गेन किया, ठीक है। चलो, Now what is this? India एक और प्रोजेक्ट चला रहा है, कहाँ? मंगोलिया के अंदर। So Mongolia refinery to be build by India by 2025, 2025 तक ये जो रिफाइनरी है मंगोलिया में वो इंडिया तैयार करके देगा। सॉफ्ट लोन के तहत ये बनाई जा रही है। सॉफ्ट लोन क्या होता है? जिसमें हम सब्सिडाइज रेट पे लोन्स देते हैं या फिर इंटरेस्ट रेट हम कम रखते हैं, ईजी टर्म्स एंड कंडीशंस पे लोन दिया जाता है। Mongolia refinery to be build by India by 2025, Bharat द्वारा 2025 तक मंगोलिया रिफाइनरी का निर्माण किया जाएगा। First oil refinery of Mongolia ये होने वाली है और इसको फंड किया जा रहा है इंडियन असिस्टेंस से। 2025 तक ही कंप्लीट होगी। 1.2 बिलियन यूएस डॉलर का सॉफ्ट लोन इंडिया ने दिया है फर्स्ट स्टेज के लिए। और अभी तक अगर हम देखें तो 70% जो मंगोलिया की, अ, ऑयल नीड्स हैं वो रशिया इंपोर्ट से पूरी होती। तो एक स्ट्रेटेजिक मूव भी है क्योंकि मंगोलिया एंटायरली डिपेंड था, नहीं सॉरी नॉट 70%, I am mistaken here, not 70%, Mongolia entirely Russia के ऊपर डिपेंडेंट है अभी तक फॉर ऑयल इंपोर्ट्स। लेकिन ये रिफाइनरी बनने के बाद में 70% जो नीड्स हैं वो डोमेस्टिकली पूरी हो जाएंगी मंगोलिया की। Okay, so development comes as a strategic implication क्योंकि एंटायरली डिपेंडेंट है एनर्जी इंपोर्ट्स के लिए, और उसके बाद 70% जो नीड है वो इस रिफाइनरी के बाद पूरी हो जाएंगी domestically. Syria becomes world's largest narco state. Syria, Syria, चलो जल्दी से बता दो मुझे, पूछ लूं, नहीं लिखा है होप मैंने कहीं भी। राइट, बताइए कौन से कॉन्टिनेंट में पड़ता है सीरिया? बच्चों वाला क्वेश्चन है लेकिन कई बच्चे यहाँ भी गलती कर सकते हैं, पहचानेंगे नहीं कहाँ की बात हो रही। तो सीरिया वर्ल्ड का लार्जेस्ट नार्को स्टेट बन गया। नार्को स्टेट क्या होता है? अगर हम डेफिनेशन की बात करें अकॉर्डिंग टू कॉलिंस डिक्शनरी, तो जहां जिस कंट्री का सिग्निफिकेंट जो इकोनॉमी है वो, अ, नारकोटिक ड्रग के जो इलिसिट ट्रेड हो रहा है, इलीगल ट्रेडिंग जो हो रही है, उससे वो इकोनॉमी चलती है, उस इकोनॉमी को हम, उस स्टेट को हम या उस कंट्री को हम नार्को स्टेट कहते हैं। So narco state refers to a nation जहां सिग्निफिकेंट पोर्शन इकोनॉमी का किस पे रिलायंट है, illicit trade of narcotic drugs पे डिपेंडेंट होता है। <coughs> और सीरिया में प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट काफ़ी बड़े पैमाने पे चलता है कैप्टागॉन का। कैप्टागॉन एक इलिसिट ड्रग है, बैंड ड्रग है, और, अ, इसको आइडेंटिफाई या बैन किया था यूएनओडीसी ने, और, अ, यूएनओडीसी का फुल फॉर्म है United Nations Office on Drug and Crime. ठीक है जी, चलिए। A I B, A I I B, that is Asian Infrastructure Investment Bank, to open its first overseas office in Abu Dhabi. AIIB का पहला ओवरसीज ऑफिस कहाँ खुलेगा? अबू धाबी में खुलेगा। बस इतनी सी न्यूज़ है, इसमें और ज़्यादा डिटेल में जाने की कोई बात नहीं। AIIB का एस्टैब्लिशमेंट देख लो 2016 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना के अंदर है। India is one of the founding members.
Australia will host Quad Leadership Summit in Sydney in May 2023। तो ऑस्ट्रेलिया होस्ट करेगा क्वाड लीडरशिप समिट पहली बार सिडनी के अंदर, मई के अंदर ये होगा। <coughs> एंड क्वाड नेशंस कौन से हैं? यूएस, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो इन चारों, अ, देशों के जो लीडर्स हैं वो मिलेंगे, जैसे कि हमारे यहाँ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, देन यूएस से Joe Biden, then PM Kishida Fumio Japan से और Australian prime minister Anthony Albanese. इन चारों की मीटिंग होगी और, अ, ये fourth edition Quad leaders summit का होने वाला है। Quadrilateral security dialogue Indo Pacific region के अंदर चाइना का दबदबा कम करने के लिए और इन चारों देशों का थोड़ा रुतबा बढ़ाने के लिए, क्रिटिकल जो रूट्स हैं उनको फ्री एंड ओपन रखने के लिए क्वाड नेशंस, क्वाड ग्रुप बनाया गया था 2017 के अंदर। Taamja blue hole discovered. Taamja blue hole का नाम क्या है? तामजा। तामजा ब्लू होल डिस्कवर किया गया है। ब्लू होल क्या होता है उससे पहले समझो कि भाई ये कहाँ डिस्कवर किया गया है। तो ये है युकातान पेनिनसुला, है ना, यहाँ पे गल्फ ऑफ मैक्सिको है, यहाँ पे कैरेबियन सी आता है, ये आपको, अ, कैरेबियन वाला हिस्सा दिख रहा है। ये युकातान पेनिनसुला के यहाँ पे एक massive blue hole off the coast of Yucatan Peninsula in Mexico, Taamja blue hole इसका नाम है, वो आइडेंटिफाई किया गया है। अब ये जो, अ, ब्लू होल होते हैं वो क्या होते हैं, ऐसा समझो ये वर्टिकल सुरंग है, ये पूरा पानी है और ये ऐसी वर्टिकल सुरंग है, नीचे पूरा खाली है तो पानी से भर गया है। जैसे टनल्स होते हैं ना, हॉरिजॉन्टल होते हैं, इस तरह से होते हैं टनल, और उनमें आप पानी डाल दो तो कैसा रखेगा, लेकिन ये इस तरह से है, ये ऊपर तो इसका मुंह खुला हुआ होता है और नीचे जाकर के ये बंद हो जाता है, राइट। सो ये जो ब्लू होल्स हैं, massive blue hole off the coast of Yucatan Peninsula Mexico में आइडेंटिफाई किया गया है या डिस्कवर किया गया है। ये अंडर वाटर सिंक होल या वर्टिकल केव है, ठीक है। और ये कब बनते हैं? यूजुअली जब लाइमस्टोन या कार्बोनेट रॉक्स होते हैं और वो धीरे-धीरे सिंक हो जाते हैं, गल जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं, तो वो एक कैविटी जैसी बना लेते हैं जिसमें पानी भर जाता है। <coughs> सी वाटर भी उसमें मिक्स हो जाता है, तो एसिडिक वाटर, ग्राउंड वाटर, सारी चीज़ें उसमें मिक्स हो जाती है। तो ये जो तामजा ब्लू होल है ये 900 फीट डीप है और सेकंड डीपेस्ट ब्लू होल माना जा रहा है दुनिया का। अगर हम बात करें deepest blue hole in the world की, तो वो 987 फीट डीप साउथ चाइना सी में है और उसका नाम है the dragon hole. The dragon hole. Yucatan Peninsula हमने देख ही लिया, नॉर्थ ईस्टर्न प्रोविंस है सेंट्रल अमेरिका का, एक तरफ गल्फ ऑफ मैक्सिको आ रहा है और एक तरफ कैरेबियन सी आ रहा है। Alright, so say hello to Sarah. ये कौन है? ये सारा है, एमिरेट्स चेक इन रोबोट। तो यूएई की जो फ्लाइट है एमिरेट्स, उसमें एक चेक इन रोबोट दुनिया में पहली बार रखा गया है। वही सारे बोर्डिंग पासेस वगैरह चेक करेगा, आइडेंटिफाई करेगा आपकी आइडेंटिटी और आपको वेलकम करेगा, ठीक है। सो दुबई एयरलाइन का दुबई एयरलाइन का Emirates unveils world's first robotic check in assistant. तो वर्ल्ड का पहला रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट जिसका नाम क्या है, सारा या सारा, और वो कस्टमर फेसेस स्कैन करना, पासपोर्ट चेक करना, बोर्डिंग पास चेक करना, ये सब करेगा, करेगी। प्रेत इनिशिएटिव, हम तो प्रेत बोलेंगे, प्रेत हम भूत प्रेत बोलते हैं ना, पी आर ई टी इनिशिएटिव देख लीजिए। तो डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है पी आर ई टी इनिशिएटिव। ये वो प्रेत नहीं है, इसका फुल फॉर्म देख लीजिए। Excuse me, preparedness and resilience to emerging threats. तो जो भी आगे पेंडेमिक या कुछ, अ, अ, बड़े एपिडेमिक्स आ सकते हैं, उनसे प्रिपेयर होने के लिए ये एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है डब्ल्यू एच ओ ने। World Health Organization has launch PRET initiative to be better prepared for future outbreaks of similar such pandemic, जैसा कि कोविड नाइनटीन आया था। Preparedness and resilience for emerging threat, full form याद रखेंगे। कोई भी रेस्पिरेटरी पैथोजन वापस से अटैक करता है तो उसके लिए हम क्या करें क्या नहीं करें, वो सारी गाइडलाइंस हैं। सो, इसकी जो global meeting for future respiratory pathogen pandemics वो जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हुई और उसी के दौरान ये पूरा प्रेत इनिशिएटिव भी लॉन्च किया गया। And then finally cyclone Ilsa, क्या नाम है साइक्लोन का? साइक्लोन इल्सा कहाँ हिट हुआ या कौन से कंट्री को इसने अफेक्ट किया? तो एक पावरफुल स्टॉर्म था जो कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया को जिसने हिट किया। तो ये आप सीधी सीधी सी एक इन्फो है जो ध्यान रखनी है। साइक्लोन इल्सा ने कहाँ इंपैक्ट डाला है? वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में इसने इंपैक्ट अपना दिखाया। And with this we are done with the international news for the month of April 2023. And not just that, हमने पूरा मंथली कंपाइलेशन खत्म कर लिया है अप्रैल मंथ का, जिसमें हमने स्टार्ट किया था इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम से। फिर सेकंड वीडियो के अंदर हमने books and authors, award and recognition और, और भी बहुत सारी कैटेगरीज थी, है ना, वो हमने कवर की थी। अपॉइंटमेंट्स, ओबिचुअरीज। थर्ड कैटेगरी में, थर्ड वीडियो के अंदर हमने state news, then, uh, science, tech and defence complete की। फोर्थ वीडियो में हमने national news, banking and finance की, और आज वाले वीडियो में हमने Index देखे, sports देखे और international news देखी। ठीक है, पीडीएफ की जानकारी मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ। प्रैक्टिस के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, वहाँ पे डेली क्वेश्चंस डाले जाते हैं, आप वहाँ से प्रैक्टिस कर लीजिए। नहीं तो सवाल बुकलेट एक आपके लिए अच्छा ऑप्शन है प्रैक्टिस करने का। अगर आपने चेकआउट नहीं की है, वैसे सबने कर ली होगी, स्टिल नहीं की है, तो आप ईयर बुक भी चेकआउट कर सकते हैं 2023 एडिशन, जिसमें पूरे 2022 की इन्फॉर्मेशन आपको ई फॉर्म में मिल जाएगी, वो भी आप PARCHAM ऐप पे चेकआउट कर सकते हो। सो ये हो गई सारी जानकारी। स्टिल अगर कोई डाउट क्वेरी रह जाती है so you can always write down in the comment section, आप मेल भी कर सकते हो और आप चैट में भी पूछ सकते हो PARCHAM ऐप से। ठीक है, so here I take your leave. आप दूसरे टॉपिक्स के साथ मिलेंगे। मंथली सीए तो खत्म हो चुका है। अगर आपके कोई रिक्वेस्टेड टॉपिक्स हैं तो you can always put your request forward. अगर ज़्यादा रिक्वेस्ट किसी टॉपिक्स पे आएगी तो we'll definitely take them on priority. Until we meet next, take good care of yourself. Bye bye.